गुड मॉर्निंग, कैसे हैं बच्चों? आज हम आपके 5th क्लास का Unit-3 लेके आए हैं और बहुत ही प्यारी पोएम है my shadow. And I think all of you know very well about shadow, मतलब परछाई। परछाई बच्चों जो हमारे कभी आगे कभी पीछे कभी दाएँ कभी बाएँ बनती है और इसका colour you know well black black होता है। ओके, अगर हम सुबह निकले, सूरज निकलता है तो खड़े हो जाएँ तो हमारी परछाई दूर तक जाती है और सनसेटिंग होता है तो भी दूर तक जाती है। और अगर फोर साइड में बल्ब जल रहे हैं तो हमारी फोर फोर shadows दिखने लगती हैं। और इस प्यारी सी पोएम को शुरू करने से पहले कुछ पिक्चर्स आपको समझाने के लिए दिखाते हैं बच्चों। देखें, सबसे पहले कुछ पिक्चर्स को, यहाँ पर एक बच्चा है जो टॉर्च के ज़रिए से अपने हाथ के पीछे रोशनी डाल रहा है और वॉल पे कुछ अजीब सी पिक्चर बना रहा है shadows की। सेकंड पिक्चर में देखते हैं एक दूसरा नॉटी सा बच्चा है, वो अपनी shadows के साथ खेल रहा है। And now we see the third one, it is a girl. और ये लड़की अपने बेड पर देखो परछाई को अलग-अलग तरीके से बना रही है। Okay, and now we proceed to fourth one, that is a hair one more boy. देखिए ये, ये अपने, ये अपने हाथों से अलग-अलग शेप्स दे रहा है वॉल पर। ओके, तो बच्चों जो पोइट हमारे लिए शैडो के बारे में क्या बोलते हैं, हमारी परछाई के बारे में क्या बोलते हैं, इस पोएम को पढ़ते हैं और फाइंड आउट करते हैं। और ऐसा कोई भी बच्चा नहीं है जिसकी अपनी खुद की परछाई ना हो। और बेटा जब हम छोटे थे तो हम अपनी उंगलियों से कभी खरगोश बनाते थे परछाई का, कभी हिरन बनाते थे, कभी चूहा बनाते थे दीवार पर टॉर्च जला जला के। आप भी बना सकते हैं। परछाई का बनाने का अलग एक स्टाइल आता है, वो उसका वीडियो हम दिखाएँगे आपको कि कैसे हम उंगलियों के ज़रिए से कभी डॉगी, कभी खरगोश, ये सब सारी चीज़ों को बना सकते हैं। अब मेरे प्यारे बच्चों देखो शुरू करते हैं आपका प्यारा सा चैप्टर my shadow. बहुत ही स्वीट पोएम है। और सबसे पहले टाइटल पर बढ़ते हैं। माई, माई मानी होता है मेरा और शैडो मीन्स होता है छाया, छाया मीन्स होती है परछाई।
और परछाई आप जानते हो, देखो ये परछाई है, ये इस बच्चे की बैक में परछाई है। परछाई कभी हमारे आगे, कभी पीछे, कभी हमारे यहाँ पर, ओके, अलग अलग जैसी जैसी लाइट हमारी बॉडी पर पड़ती है वैसे वैसे परछाई बनती है। अब मेरे प्यारे बच्चों शुरुआत करते हैं प्यारी सी पोएम। देखें, I have a little shadow. Shadow मानी you know well, परछाई। मेरे पास एक छोटी सी परछाई है, that goes जो चलती रहती है, इन एंड आउट यहाँ और वहाँ, विद मी मेरे साथ। And what can be the use of him is, और उसका क्या यूज हो सकता है, more than I can see, कोई नहीं बता सकता परछाई का क्या यूज हो सकता है जितना मैं बता सकता हूँ परछाई का क्या यूज हो सकता है। बच्चा कहता है ये वाला, या ये वाली बच्ची कहती है हम जानते हैं परछाई का यूज कैसे किया जा सकता है। आप देखो अलग-अलग शेप्स में ये दिखाते हैं। He is very very like me, और मेरी परछाई बिल्कुल मेरी जैसी दिखती है। From the heels up to the bed, और जैसे ही हम यहाँ से अपने पैरों को ऊपर करते हैं तो बिल्कुल परछाई भी वैसे ही एक्टिंग करती है। And I see him jump before me, और ये बच्ची कहती है कि मैं देखती हूँ कि मुझसे पहले मेरी परछाई बेड पर आ जाती है। देखो ये है, आ गई है परछाई यहाँ पे। ये, ये बच्ची बेड पर चढ़ नहीं पाई, उससे पहले उसकी परछाई बेड पर क्या हो गई, आ गई। अब ये बोलती है कि when I jump into my bed, और जब मैं अपने बेड पर जाती हूँ उससे पहले मेरी परछाई जो है वो बेड पर पहुँच जाती है। आगे बढ़ते हैं बच्चों, समझ में आ रहा होगा। अगर आपको समझ में ना आए तो आप क्या कर सकते हैं, पर्सनली मुझे कॉल कर सकते हैं और मैं आपकी क्यूरीज को सॉल्व ज़रूर करूँगा। अच्छा बेटा, आप आगे देखें फिर ये क्या कहता है, the funniest thing about him, जो फनीएस्ट सबसे आनंद भरी चीज़, सबसे मज़ा देने वाली चीज़ वो क्या है, हिम is the way, जिस तरीके से ही लाइक्स टू ग्रो। अब ये परछाई जो है बहुत तेज़ी से बढ़ जाती है। मैंने आपको पहले भी पोएम में बताया, जैसे रोशनी पर ये डिपेंड करता है, जैसे एक बच्चा धीरे धीरे बढ़ता है लेकिन परछाई जो है एकदम से बहुत लंबी हो जाती है। अगर हम थोड़ी सी तिरछी रोशनी डालेंगे, स्लैंटिंग कर देंगे रोशनी को, तो हमारी परछाई बहुत दूर तक पहुंच जाएगी। तो ये कहता है not at all like proper children, जिस तरह से एक बच्चा धीरे धीरे बढ़ता है लेकिन उसकी परछाई एकदम से बड़ी हो जाती है। Which is जो है ऑलवेज वेरी स्लो, और हमेशा बड़ी धीरे से। For he sometimes shoots up, और कभी-कभी एकदम से एकदम बड़ी हो जाती है। Taller like an Indian rubber ball. अब देखो जैसे इंडिया है, हमारा देश है, हमारे यहाँ एक रबर की गेंद मिलती है, जब हम उसको ज़मीन पे मारते हैं तो ये बहुत ऊंचा हाई कर जाती है, हाई जंप करती है। जैसे ये बॉल है, हमने इसको ज़मीन पर स्ट्रक करा तो ये पूरा जंप करती है ऊपर तक। तो बिल्कुल वही बच्चा ये कह रहा है कि ये हमारी जो परछाई है बिल्कुल इंडिया में जो रबर बॉल होती हैं, रबड़ की गेंदें होती हैं, उसकी तरह जैसे ऊंचाई तक जाती हैं, वैसे हमारी परछाई भी जरा सी देर में बहुत ऊंचाई तक क्या हो जाती है, चली जाती है। कहने का मतलब है कि जितनी ऊंचाई तक रबर की गेंद जंप कर जाती है और हमारी परछाई भी उतनी तेज़ी से ही लंबी हो जाती है, ये कहना चाह रहा है। अब देखो क्या कहता है, and he sometimes get so little that. अब देखो अगर गर्मियों के दिनों में जो सन होता है लगभग 11 से 12 बजे हमारे अगर सर के ऊपर आ जाता है तो हमारी जो परछाई है वो हमारे बिल्कुल पैरों के नीचे आ जाती है और बहुत ही छोटी सी हो जाती है परछाई। तो हमें लगता है अरे ये तो हमारी परछाई बहुत छोटी हो गई। There is none of him at all, और उस वक्त मेरी परछाई तो बहुत छोटी सी होती है, दिखती ही नहीं, हमारी समझ में नहीं आता हमारी परछाई कहाँ चली गई। अब एक घटना बताता है, एक सुबह क्या हुआ, एक सुबह मेरे साथ क्या हुआ, मैंने परछाई को देखो किस तरह से किस शेप में पाया। अब ये बच्चा कहता है वन मॉर्निंग, एक सुबह की बात है, वेरी अर्ली, मैं बहुत जल्दी उठा था या उठी थी, बिफोर the सन, सूरज निकला भी नहीं था, उससे पहले मैं उठ गया। I was up, मैं उठ चुका था या उठ चुकी थी। और फिर कहता है आई रोज। अब देखो हम कहता और कहती इसलिए बोल रहे हैं इसमें बेटा, एक लड़की का चित्र दिया है इसमें और एक लड़के का दिया है, तो लड़की भी हो सकती है और लड़का भी हो सकता है। आई रोज, मैं उठा, एंड फाउंड, और मैंने पाया, द शाइनिंग ड्यू, ड्यू मानी होती है ओस की बूंद, तो मैंने देखा ओस की बूंदें थीं, कहाँ थीं, देखो ऑन एवरी बटर कप, और हर बटर कप पे, बटर कप का यहाँ पे बेटा मतलब है क्योंकि कोई भी जो फ्लावर होता है, हमारा फूल होता है, वो कैसा होता है, कप जैसा होता है, तो ओस की बूंदें हर फूल के ऊपर थी। समझ में आ गया? बटर कप का मतलब ये है, कप जैसा शेप होता है फूल का। लेकिन देखिए क्या हुआ, but my lazy little shadow, लेकिन मेरी ये जो आलसी परछाई थी, Like an arrant sleepy head, बिल्कुल ऐसे जैसे कि एक बुरा सोने वाला जो बच्चा होता है। हैड स्टेड होम, घर पे रुकी हुई थी, बिहाइंड मी, मेरे पीछे, and was fast asleep in bed, और मेरी जो परछाई थी वो बिस्तर पर सो रही थी, वो मेरे साथ थी नहीं। अब देखो बेटा, इसमें वो क्या कहना चाहता वो आप समझ लो कि कैसे उस वो घर के बाहर था और उसकी परछाई उसके बिस्तर पर सो रही थी। इसका कहने का क्या मतलब वो समझें आप। देखिए, ये सुबह बहुत जल्दी उठा और ये जो हमारे सूरज चाचू हैं ये निकले ही नहीं थे, ये निकले ही नहीं थे, ठीक है। अब ये हमारे ये उगे नहीं थे, राइज नहीं होता, सनराइज नहीं हुआ था, तो बहुत सुबह का वक्त था और हल्का हल्का अंधेरा था। और आप जब अच्छी तरीके से जानते हैं, जब अंधेरा होता है तो परछाई हमारे साथ नहीं होती है। तो वही ये बात कहना चाह रहा है कि देखो मैं इतनी जल्दी एक दिन सुबह सुबह उठा कि मेरी परछाई बहुत ही बुरे सोने वाले की तरह बिस्तर पर सो रही थी, ये मेरे साथ थी नहीं। इसके कहने का मतलब ये है कि जब रोशनी नहीं होगी तो परछाई हमारे साथ नहीं होती है। तो मेरे प्यारे बच्चों, इस तरह से आपकी ये पोएम कंप्लीट हो गई है ना बेटा। इसके कुछ न्यू वर्ड्स हैं वो आप देख लीजिएगा, और तो कुछ है नहीं भाई। India rubber ball, India rubber ball का मतलब है a ball can bounce very high, एक ऐसी गेंद जो बाउंस मानी होती है जंप करना, एक ऐसी गेंद जो बहुत ऊंची उछलती है। देखो होता ना रबड़ की गेंद होती है तो वो, अ, बहुत अगर हम ज़मीन में मारे तो बहुत ऊंचाई तक जाती है। आगे है बटर कप। अब बटर कप तो मैंने आपको पहले ही बेटा बताया, कोई भी फ्लावर जो है बटर कप की तरह, जैसे पॉपी का फूल है, गुलाब का फूल है, कमल का फूल है, जिनकी शेप बटर कप जैसी होती है तो वो बटर कप हो गया भैया। arrant, arrant मानी होता है बैड, बैड का मतलब जिसका नेचर ठीक ना हो वो arrant होता है। तो बच्चों इसको ध्यान से पढ़िएगा बेटा, बहुत जल्द हम आपको इसका दूसरा चैप्टर लेके आएंगे, तब तक इसको अच्छे से रिसाइट कर लीजिएगा। Okay, thank you to watch this, thank you मेरे बच्चों, थैंक यू वेरी मच।